कि एंडी पीएस के अकॉर्डिंग ली इंडिया में लास्ट दस सालों में जो ड्रग्स यूज के केसिज हैं वह 74% हाइक हुए हैं अब इमाजन कर लीजे यह तो वह केसिज है ना यह तो वह उन केसिज का सर्वे है जो रिजिस्टर हुए हैं उन केसिज का क्या जो कभी नोन म किसी के नहीं आये पिछले कुछ टाइम से हम लोग ऐसा देख रहे हैं कि ड्रग्स का कंजॉम्शन ड्रग्स के अवेलेबिलिटी और यंगर जनरेशन जो ड्रग्स में इंवाल्व हो रही है हमारी सिटी में यह तो एक स्ट्रा एक चेंज बहुत प्रॉमिनेंटली हमें तो ऐसा हम लोग देख रहे हैं किसी भी तरीके से ड्रग्स की अवेलेबिलिटी अब बढ़ती जा रही है हमारे पास जो पिछले बहुत सालों से हम काम कर रहे हैं सेविल लोगों के लिए और पुलीस के लोगों से भी जो भी नशे से जूज रहे हैं तो जैसा यहां पे ज पास्टी जो पेशिंस आते हैं वो मेली इलकोहल उसके बाद हेरोइन उसके बाद कैनाबिस और प्रेस्टिप्शनल ड्रग्स में जो बच्चे हैं इस तरह की पेशिंस आता हैं तुछ एक्सेप्शनल कभी-कभी जैसे कोकेन है या बाकी तरह की मेडिकेशन हैं उसमें भी क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि जब वो इसे चेस करते हैं तो एमाउंट ऑफ ड्रग जो है वो थोड़सा ज़्यादा जरूरत करता है और बॉडी का एक मेकैनिसम ऐसा है कि ओवर पीरिड़ ऑफ टाइम जो डोस जिस डोस से उसे रश मिलता था बिसलिए कंसेप्ट क्या ह एडिक्शन का हमारे ब्रेन में एक रिवार्ड सेंटर होता है जहां पर एक वो फीलिंग अफ वाव या जो रश वो फील करता है और वो रश हम बहुत सी नाच्रल चीज़ों से भी फील करते हैं अच्छा खाना हमारा भूमनार और कोस्टर और बहुत सी सारी चीजह लेकिन जिस लेवल का रश या जो वो डोपामीन सर्ज इन ड्रग से मिलती है उस लेवल का रश और किसी चीज़ से नहीं होता है और जब पेशिंट एक बार वो हाई लेवल अफ जो रिवार्ड सीकिंग जो उसका वो होता है और ड्रग से एक्स्पीरियंस करता है तो उसके बाद दूसरी चीज़ों में कोई मज़ा नहीं आता है शूटिंग के दोरान ही कुछ वहाँ पे ऐसे लोग थे जो खुद को नशे से दूर करना चाते थे यह जमो कुश्मीर प्लीस का एक कॉंस्टेबल था इसने जाने अन जाने वे नशे को अपनी जिंदगी में इतना गहरा उ इतना उस चीज़ का आधी हो गया था बिना डोज लिए इसको नीब नहीं आ रही है यह दोनों भाई हैं और जब मुझे किसी गाउं से भी लॉंग करते हैं दोस्तों के उकसाने पे ड्रग्स को ट्राई तो कर लिया लेकिन अब इससे इतना परेशान होगे कि इससे निजा यह भी चोली भी कर रहे हैं लूट पार्ट भी कर रहे हैं ऐसी ऐसी हद तक पहुचके हैं कि यह अब उसको अगर ना लेक दिन तो बरदाश ने कर पा रहे हैं और आप यकीन मानें इनका हर दिन का खर्चा ब्रग्स पे तकरीबन पांच हजार के करीब हैं और यह लोग इतने आदी हो चुके हैं कि यह लोग इन्जेक्शन यूज कर रहे हैं एक दूसरे इंजेक्शन यूज करने से कैसी कैसी बिमारी हो सकती शद मुझे आपको बताने की जरूत भी नहीं है फिर हम मिले कुछ ऐसे लोगों से जो इस चीज का शिकार हो चुके हैं वो कैसे चाह हो नशे के कारण क्या नशा करते हैं हिरोईन किता देर होगा यूज करते ही त्री एर्स कैसे लट कैसे बढ़ी शुरुवात कैसी शुरुवात संगत यार दोस्त पहला पहला यार पहला कफिया था फर्स्टम यह था तूट हज़ दोजार बीस जनवरी मन अक्चुन में दो तो उसके साथ तो दोस्तने फोर्स हिए था अपनी मर्जी नहीं था खुद की मर्जी करने की लगाने की लेकिंडों दोजने फोर्स किया तो कि यह दो लगा ले एक पर क्श़ टाइम कर हां बहूत अच्छा फीला था टाने इह पर स्क्रिका चस्फ हुरा फीटा फीड जया मतलब कि तोड में दर्दे रहती है जिसम में पूरे सुस्ती इरिटेशन बगरा और सुस्ती और पेंट बगरा अचा मतलब जैसे कि नहीं मिलता था तो इसा होता था कि पैसा चाहिए चूरी कर लो या मतलब गल्द काम तो चूरी तो नहीं किया लेकिन गरवालों के साथ लड आइसा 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 ऐसे पहले दोस्तों ने प्री में शे साथ मेने फ्री मरवाया तो उसके बासे जब लगा कि अब लग गया नशे में तो फिर खुद के पैसों से करना बड़ा कितना पैसा लगता था एक महिने का एक दिन का तीन से चार जार अब भी के टाइम पर है थे कि जिदें कि दिन में तीन दो से थीन थार कर लेते हैं इतनी डूस है शेला इस पर नशे करते हैं अच्छा पांच साथ साल किया था यह की आज से कोई दो यार सोड़ा सत्रह में किया था शुरू मतलब कि कुछ अच्छा फील नी पहली बार हुआ था जब उसके बाद लगी तो शुरू किसमें कर वाए तो यहां फ्रेंड फ्रेंड वेया फ्रेंड कोई लगता लेकिन क्या करें मजबूर हैं जब इसका तो जब पड़ती हमको हमारा श्रीर पूरा दरज करता है पेने होती है प्रिक हमको लेता हुं कि मर जाओं फुट को मार दूँ या किसी को मार दूँ पैसे लें अस्का तो बेए कुछ नी वाभी तक जो फूछ लोग आधसे भी हैं जो इस नशे के लिए करते हैं कि कुछी की जान लेवा कि जी कुछ करना की यहां पर किस नशे की वज़े से हो कि मैं सर्ट के वाज़ा हैं ये अधल को पता है किसी मिल जाता है ये आई कर तो आपको पता है यह सर हों डिलिवरी का शिस्टम चालरा है आई कर वम दिलिवरी वह जाती है यह सर नहीं को रही है भाधा लादी अधी ग्राम दो यह जा वादा जाव चार अजार ग्राम और दिन में तीन आदी लगाते थे शे जार का मतलब अगर महीने के साब से करें तो यह बहुत आगे से ली जाती है यह इतनी हमारे जम्मू बीशी की इतनी पेर नहीं होगी जितना आम यह जो भी जितने हमारे जेन के प्रीज अफ्राना कि ये पीने वालों को ना पकड़े प्लीज जो ये ला रहे हैं उनको पकड़ो ड्रॉज और इसकी एडिक्शन हमारे इंडिया के यूथ को खा रही है मजब यार आप लगा लो अगर एक सोसाइटी में दस घर है ना तो दस घर में से तीन घर में कोई ना कोई आपको किसी ना किसी ड्रॉग्स का शिकार दिख जाएगा चाहे वो अलकोहॉल हो चाहे वो सिग्रिट्स निकोटीन हो चाहे वो जो ओपियम चुट्टा ऐसी जितने भी ड्रॉग्स रिलेटेट्ट चीज़ें हैं वो सब कही ना कई किसी प्रकार से आपको भाई अडिक्टिट दिखे जाएंगे और हम क्या करते हैं अगर हमारे आसपास कभी ऐसा हो रहा हम शिकायत नहीं करते हैं या हम इसे बात नहीं करते क्यों क्योंकि जो माफिया इन व खिलाफ होके चाहे इसमें इनवाल्व होके जाए इस हाई टाइम अब हमें सोचना पड़ेगा क्योंकि ऐसी चीज गंदी चीज है जो हमारे भविष्य को हमारे देश के भविष्य को खोखला कर रही है जब यूथी स्टेबल नहीं रहेगा यूथी अच्छा नहीं रहेग दूसरे देश को चाहते ही है ना इनका यूथ खतम हो जाए बाद में हमारे पास सारी पावर हो तो फिर इनकी बजाएं अच्छे से सो इस हाई टाइम अब सोचना पड़ेगा और इसके लिए कुछ करना पड़ेगा मैं आपकी अपनी आवाज आबिद रजनिश परिहान के साथ सोचिएगा जरूर क्या सही क्या गलत